हारने वाले हमेशा असफलता के डर के बारे में सूचते हैं लेकिन जीतने वाले हमेशा सफलता के पुरुसकार के बारे में सूचते हैं दोस्तो मैं आज आपको alibaba.com के founder और इस समय चीन के सबसे धनी व्यक्ति जेक मा के सफलता के कहानी के बारे में बताने जा रहा हूँ जेक मा विश्यो के सबसे सफल इंटर्पेन्योर में से एक हैं उनकी कुल संपत्ती 20 बिलियन डॉलर्स आखी गई है दोस्तो जेक ने ये सफलता इतनी आसानी से नहीं पाया है उनके संघर्चों को अगर आप जानेंगे तो आश्यर करेंगे कि इतनी असफलताओं के बाद भी कोई आदमी कैसे आगे बढ़ते रहने की सोच सकता है जैक मा का जन 10 सितंबर 1964 को चीन की एक छोटे से गाउं में हुआ था जब वे 13 साल के थे तभी उन्होंने इंगलीज सीखनी सुरू कर दी थी ऐसा चीन में बहुत ही कम लोग करते थे क्योंकि उस समय चीन की प्रमुख भासा चीनी थी और इंगलीज सीखना जरूरी नहीं माना जाता था इंगलीज सीखने के लिए उन्होंने किसी सिच्छक का सहारा नहीं लिया था बलकि वे टूरिस्ट गाइड बन गये थे और टूरिस्टों को घुमाने के दौरान वो उनसे इंगलीज में बाते करने की कोसिस किया करते थे उन्होंने यह काम करीब 9 साल तक किया जिससे उन्हें इंगलीज का अच्छा नॉलिज हो गया था दोस्तो जैक मा का वास्तविक नाम मायून है इन विदेशियों को गाइट करते करते एक विदेशी व्यक्त से उनकी गहरी मित्रता हो गई जो उन्हें पत्र लिखा करता था और उसी विदेशी मित्र ने उन्हें जैक नाम दिया क्योंकि चीनी में उनका नाम बोलना और लिखना बहुत ही कठिन था तब से मा यून को जैक के नाम से ही जाना जाता है जैक का पढ़ाई में बिल्गुल भी मन नहीं लगता था इसी वज़ा से वो फोर्थ क्लास में दो बार और एट में तीन बार फेल हो गए कैसे भी करके ये सभी एकजाम सपास की तो ग्रेजवेशन के इंटरेंस एकजाम में उन्हें पाँच बार असफलताएं मिली उसके पाथ जैक ने एक बहुत ही खराब माना जाने वाला इस्टूट में दाखिला ले लिया जहां से 1988 में उन्होंने अंग्रेची में ग्रेजवेशन के एकजाम पास की जैक मा की कैरियर की सुरुवाद भी बहुत ही असफलताओं से भरा हुआ था उन्होंने तीस अलग-अलग जगहों पर नौकरी के लिए आवेदन किये लेकिन हर बार उन्हें निरासा ही हात लगी इसी बीच वो एक बार केपसी में भी नौकरी के लिए गए उस समय केपसी चीन में पहली बार आया था इस नौकरी के लिए 24 लोगों ने आवेदन किया था जिसमें से 23 लोग सलेक्ट हो गए लेकिन एक मात्र जैक का चयन नहीं हुआ सुरू से ही इंग्लिस अच्छी होने के कारण बाद में उन्हें एक कॉलेज में as a lecturer रख लिया गया उसके बाद उन्होंने कुछ दिनों तक translator का काम किया 1995 की सुरुवात में वो अपने दोस्त से मिलने अमेरिका गए जहां उन्होंने पहली बार इंटरनेट देखा जैक माने इससे पहले कभी भी इंटरनेट नहीं चलाया था जैक ने जब पहली बार इंटरनेट चलाया तो उन्होंने बीयर सब्द खोजा उन्हें बीयर से संबन्दित बहुत सी जानकारियां अलग-अलग देशों से प्राप्त हुई लेकिन वो यह देखकर चौंग गये कि उस सर्च में चीन का नाम कहीं भी नहीं था फिर उन्होंने चीन के बारे में सामाने जानकारियां ढूड़ने की कोशिस की लेकिन फिर उन्होंने पाया कि चीन की कोई सामाने जानकारी भी इंटरनेट पर उपलब्द नहीं थी उन्होंने थोड़ा और रिसर्च किया और फिर अपने देश के छोटे बड़े व्यवसाय को इंटरनेट से जोड़ने के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ मिलकर एक वेबसाइट बनाई जिसका नाम चाइना यलो पेस था। कॉंसेट अच्छा होने के बावजूद उन्हें चीन में इसके लिए फंडिंग नहीं मिल पाई जिसके कारण उन्हें इसे भी बंद करना पड़ा। दोस्तो इतने असफलताओं के बाद तो सायद ही कोई होगा जो आगे फिर और कुछ करना चाहेगा। लेकिन नहीं जैक ने अपनी पुरानी कम्यों को ध्यान में रखते हुए अपने वाइफ और बीस लोगों के साथ मिलकर उसी कॉंसेट के साथ फिर से एक नया वेबसाइट बनाया जिसका नाम अलीबाबा.com था इसमें भी उन्हें सुरुवात में थोड़ी से प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी लेकिन फिर सॉफ्ट बैंक के एक बड़े नीवेश के साथ इस कम्पनी ने कभी भी पीशे मुण कर नहीं देखा और देखते ही देखते दुनिया की सबसे बड़ी e-commerce कम्पनी e-bay को अगले चार सालों के अंदर ही अंदर अपने देश से बाहर का रास्त दिखा दिया जैक मा आज दुनिया के रीचेश्ट परसन में गिने जाते हैं उनकी कुल संपत्ति 20 बिलियन डॉलर से भी जादा है दोस्तो अलिबाबा की नेटवर्क फेस्बुक से भी कहीं जादे है और जितना कमाई Amazon और eBay मिल कर करती है उससे जादा जैक की कम्पनी अके पाबला करना चाहिए क्योंकि वक्त हमेशा एकसा नहीं होता है अगर आपकी जिंदगी में अभी छाओं है तो इंतिजार करिए सफलता की किरन आपकी जिंदगी को भी रोशन करेगी दोस्तो किसी काम में असफलता मिलने पर हतास नहूं असफलता तो आपको ज्यादा समचदारी से उसी काम को दुबारा करने का मौका देती है आपका बहुमूल समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं मैं हर रोज एक नई inspirational और motivational वीडियो के साथ आता हूँ दोस्तो आगर आप हमारे वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद